हेलो दोस्तो मेरा नाम है एजाज और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे के करेंट अफेर्स की तैयारी के से करनी चाहिए दोस्तो अगर आप किसी एक्जाम की तैयारी कर रहे हैं और करेंट अफेर्स की तैयारी करना चाहते हैं तो वो आप कहां से करेंगे इसी के बारे में आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा तो वीडियो को पूरा लास तक जरूर देखेगा और अगर वीडियो आपको पसंद आता है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बाजू में लगे बेल आइकन को क्लिक करें ताकि नए वीडियो की से करनी चाहिए दोस्तो करेंट अफेस की तैयारी के लिए न्यूज पेपर एक ऐसा ओप्षन है जो कि आपको बहुत ही फाइदा देता है न्यूज पेपर से आप देश और दुनिया में हो रही खटनाओ की जानकारी प्राफ्त कर सकते हैं जो कि आपके नोलेज में आपको बहुत ही इंप्रूव करेगी आप दोस्तो मेगेजिन का प्रयोग भी कर सकते हैं और उसे भी पढ़ सकते हैं न्यूज पेपर को आप रोज पढ़ने की हेबिट बना लीजिए यानि कि रोज आप न्यूज पेपर पढ़ना चालू कर दीजिए अगर आप करेंट अफेस की है कि टीवी देखकर तयारी कैसे करनी चाहिए करेंट अफेस की तो दोस्तों आप टीवी में आने वाले न्यूज चैनल को देख सकते हैं और उसे देखकर आप राज्य सभा टीवी लोग सभा टीवी और डीडी न्यूज के जो करेंट अफेस आते हैं उसके कार्यकरम देख तो आपका current affairs और आपकी knowledge इसमें improve हो जाएगी उसके बाद जानते हैं कि इंटरनेट की मदद से current affairs की तयारी कैसे करनी चाहिए दोस्तों इंटरनेट पर आप किसी भी सेत्र से संब्दित जानकारी प्राप्त कर सकते हो हर प्रतियोगिती परिक्साओं के लिए इंटरनेट का बहुती ज्यादा उप्योग होने लगा है एसे में आप किसी भी परिक्षा की तयारी के लिए इंटरनेट की मदद भी ले सकते हैं दोस्तों इंटरनेट पर अनेक ऐसी वेबसाइट है जिन पर आपको डेली करेंट अफेर्स से संबंदित जानकारी मिल जाती है और वहां से आप अच्छी खासी तयारी भी कर सकते हैं अपनी नोलेज को बढ़ाने के लिए और अपनी एक्जाम में जो करेंट अफेर्स आपको तयारी करनी है उसको आप इंटरनेट पर खोज करके वहां पर बहुत सारी वेबसाइट आपको मिल जाएगी उसकी मदद से आप इसे बहुत ही ज़्यादा इंप्रूब कर पाएंगे और अब जानते हैं कि न्यूज एप्लिकेशन जो होती है उनकी मदद से आप तयारी कैसे कर सकते हैं तो दोस्तो करेंट अफेर्स के लिए आप कुछ न्यूज एप्लिकेशन को सब्स्राइब कर सकते हैं इसके लिए आपको प्ले स्टोर पर पर सिर्फ न्यूज एप्लिकेशन या पिर करेंट अफेर्स एसा कुछ टाइप कर लेना है तो आपके सामने बहुत ही एप्लिकेश के रिजल्ट आ जाएंगे आप उसमें से चूज कर लिजिए और जो अच्छा एप्लिकेशन आपको लगता है उसे आप क्लिक करके इंस्टॉल कर लिजिए और दोस्तों इसकी मदद से आपको नियमित रूप से आप नियूट से संबंदित जानकारी प्राप्त कर सकेंगे और सकते हैं दोस्तों लास्ट में आता है सोसियल मीडिया यानि कि सोसियल मीडिया से तयारी कैसे करनी चाहिए करेंट अफेर्स की यह हम जान लेते हैं तो दोस्तों अगर बात करू तो ज्यादाता लोग सोसियल मीडिया को सिर्फ मनोरंजन करने के लिए ही प्रयोग करते हैं ल और विशायों के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकेंगे तो इसका इस्तिमाल भी आप जरूर करें दोस्तों ये सब कुछ ऐसे तरीके है जिससे आप current affairs की तयारी कर सकते है लेकिन इसके लिए आपको इसमें अपना समय देना होगा ये चितने भी तरीके मैंने आपको बताए उसमें अगर आप अपना थोड़ा-थोड़ा समय देंगे तो आपका current affairs बहुती मजबूत बनेगा और हर exam को आप पास करने की चुनोती रख पाएंगे तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही आज के वीडियो में हमने जाना के current affairs की तयारी कैसे करनी चाहिए तो वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो इससे like कर दीजिएगा और whatsapp ग्रूप में और भी अपने दोस्तों के साथ इससे share जरूर किजिएगा और ऐसे informational वीडियो देखते रहने के लिए हमारे चेनल को सब्सक्राइब करे और बाजू में लगे बेल आइकन को क्लिक करे ताकि जब भी कोई नया वीडियो में अपलोड करू तो इसकी notification आप तक पहुँच सके और इस वीडियो से संबंदित किसी भी तरह का प्रस्न पुछने के लिए नीचे कमेंट करे